शाही पनीर का नाम सुनते ही मुंह में पानी आता है दोस्तों, क्योंकि ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। और आज हम आपको शाही पनीर बनाने की रेसिपी बताएंगे। तो इसको बनाना बहुत आसान है। इसको बनाने के लिए हमने ले लिया है आधा किलो पनीर। ये बिल्कुल फ्रेश पनीर है और इसके हम छोटे-छोटे टुकड़े करेंगे। आप चाहें तो अपने मन मुताबिक लंबे, चौकोर, गोल जैसे भी चाहें आप उस तरह के टुकड़े बना सकते हैं। तो इसके हम गोल पीस बनाएंगे। तो गोल पीस हमने काट लिया है और काटने के बाद इसको हम फ्राई नहीं करेंगे। यहाँ पर हम इसको फ्राई नहीं करेंगे, ऐसे ही हम इसको बनाएंगे। और टमाटर हमने ले लिया है, दो बड़े टमाटर हमने लिए हैं और छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिए हैं। और यहाँ पर हम प्याज भी लिए हैं, तीन प्याज हैं ये, जो कि थोड़ा बड़े-बड़े थे, मैंने काट लिया है छोटे-छोटे पीस में। और यहाँ पर अदरक लहसुन का पेस्ट ले लिया है एक चम्मच, कुछ खड़े मसाले हैं, दालचीनी का टुकड़ा, दो तेज पत्ता, हरी इलायची और काली मिर्च, ये सारी चीज़ें हैं जो कि हम डालेंगे, खड़े मसालों का यूज़ करेंगे। और यहाँ पर हमने गोल्डी पनीर मसाला भी लिया है, इसके हमने दो पैकेट लिए हैं। तो आधा किलो पनीर में हम दो पैकेट गोल्डी पनीर शाही पनीर मसाला डालेंगे और इसको हम दूध से घोलेंगे। अगर आपके पास कच्चा दूध है तो आप कच्चे दूध से ही इसको घोलिए तो ये ज़्यादा बढ़िया बनेगी। अगर नहीं है कच्चा दूध तो आप पका दूध भी डाल सकते हैं। और इसको पाँच से दस मिनट के लिए रख देंगे हम दूध में मिक्स करके। इसको हम पाँच से दस मिनट के लिए रख देंगे ताकि ये मसाले हमारे अच्छे से मिक्स हो सकें, फूल सकें। तो इसको चम्मच की मदद से हम मिला देंगे और ये बिल्कुल हमारा घोल बनकर तैयार हो जाएगा। तो इसको हम साइड में रख देंगे। दोस्तों वीडियो अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर देना, शेयर कर देना। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लेना। अब हमने गैस को ऑन कर दिया है। गैस पे हमने कढ़ाई रखी है। कढ़ाई में हम दो बड़े चम्मच सरसों का तेल डालेंगे। तेल जब गर्म हो जाएगा तो हम इसमें खड़े मसाले डाल देंगे और खड़े मसाले जब हमारे अच्छे से पक जाएंगे तब हम इसमें डाल देंगे प्याज जो हमने काट के रखा है। हमको प्याज को पीसना नहीं है, हम खड़े प्याज से ही इस सब्जी को बनाएंगे। तो प्याज हमने डाल दिया है और इसको हम गोल्डन ब्राउन होने तक भूनेंगे। भूनने के बाद ये हमारे जो प्याज होते हैं ये ऐसे ही गल जाते हैं, तो इसलिए हम बिल्कुल पेस्ट नहीं बनाएंगे। ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है, बिना मेहनत के ही ये आपका बढ़िया सा शाही पनीर बनकर तैयार हो जाएगा। प्याज पक जाने पर हम यहाँ पर मसाले ऐड करेंगे। तो आधा चम्मच गरम मसाला डाला है, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और दो चम्मच के करीब हम इसमें धनिया पाउडर डाल देंगे और हम इसको चला के भूनेंगे। और इसी में हम टमाटर भी ऐड कर देंगे साथ में, टमाटर डाल करके, और हम इसमें नमक भी डाल देंगे स्वादानुसार, ताकि ये हमारे टमाटर और प्याज जल्दी से गल जाएँ और इसका बढ़िया सा पेस्ट भी बनकर तैयार हो जाएगा। जब ये भुन के रेडी हो जाएगा तो इसका पेस्ट बन जाएगा और टमाटर और प्याज आपको बिल्कुल पता नहीं चलेगा कि कहाँ गया। और थोड़ा सा पानी डालकर हम इसको ढक्कन लगाकर पकाएँगे। लगभग पाँच मिनट हम इसको धीरी आंच पे ढक्कन लगाकर पकाएँगे। इस तरह से आप शाही पनीर बनाइए, बिल्कुल भी आपको मेहनत नहीं करनी पड़ेगी, बिना मेहनत के ही आपकी ये शाही पनीर बनकर तैयार होगी। तो हमने पाँच मिनट के लिए ढक्कन को लगा दिया था और उसके बाद ढक्कन हटाएँगे और फिर हम अपना अदरक लहसुन का पेस्ट भी इसे में डाल देंगे और अदरक लहसुन को पेस्ट को डाल करके चलाएँगे और थोड़ी देर के लिए ढक्कन हम फिर से लगा देंगे। इस बार हम ढक्कन दो मिनट तक ही लगाएँगे। दो मिनट के बाद हम ढक्कन को उठा लेंगे। दो मिनट में ही हमारा ये मसाला बिल्कुल पूरी तरह से पक चुका है। आप लोग देख सकते हैं कितना बढ़िया सा कलर आया है और प्याज भी हमारा गल गया है, टमाटर भी गल चुका है और अब हम यहाँ पर कटे हुए पनीर डालेंगे। पनीर को हमने फ्राई नहीं किया है, कच्चे पनीर ही हम डाल देंगे इसमें और इसको तीन से चार मिनट तक हम भूनेंगे ताकि ये जो हमारे मसाले हैं ये सब अच्छे से पनीर में आ सकें, पनीर में मिक्स हो सकें। तो इसलिए हम इसको चलाएँगे थोड़ी देर के बाद इसमें हम ढक्कन भी लगाएँगे। दो से तीन मिनट के लिए हम ढक्कन भी बंद करेंगे। ढक्कन को बंद करके जब हम पका लेंगे पनीर को तो पनीर में बहुत बढ़िया सा स्वाद आता है और मसाले पनीर के अंदर तक पहुँच जाते हैं। तो देख सकते हैं कि ये पनीर और मसाले, प्याज, टमाटर सब हमारा अच्छे से मिक्स हो चुका है, अच्छे से पक चुका है। और यहाँ पर अभी हमने गोल्डी पनीर मसाला नहीं ऐड किया है तो यहाँ पर अब हम पनीर मसाला भी डाल देंगे जो हमने मिक्स करके रखा था। तो ये हमने घोल बनाया था दूध के साथ, ये मसाले हमने भिगो कर रख दिए थे पाँच मिनट के लिए। तो देख सकते हैं ये सारे मसाले हमने इसमें ऐड कर दिए हैं और चला देंगे इसको। इसमें हम थोड़ा सा पानी और ऐड करेंगे, यानी कि आधा ग्लास पानी हम इसमें ऐड कर देंगे ताकि सब्जी हमारी थोड़ा ठीक ठीक बने, बहुत ज़्यादा पतली हम नहीं बनाएँगे। ये शाही पनीर है, गाढ़ी गाढ़ी बनती है तभी अच्छी लगती है खाने में। तो ये बिल्कुल मसाले वाली पनीर बनकर आपकी तैयार है। इसको आप पाँच से दस मिनट के लिए पका लीजिए। तो यहाँ पर हमने इसको ज़्यादा देर नहीं पकाया है, सिर्फ छः मिनट के लिए हमने इसको उबाल दिया है। उबाल आने पर हम गैस को बंद कर देंगे। अगर आपके पास कटा हुआ हरा धनिया है तो आप हरा धनिया भी डाल सकते हैं। तो देख सकते हैं हमारी शाही पनीर फटाफट बनकर तैयार है। ये शाही पनीर आप किसी भी तीज त्यौहार में बना सकते हैं। घर पे कोई छोटा मोटा फंक्शन हो तो आप घर पर ही शाही पनीर बनाकर तैयार कीजिए, खुद खाइए, सभी को खिलाइए, बच्चे हों बड़े हों, बड़े ही चाव से इस सब्जी को खाएंगे, बहुत पसंद करेंगे। तो दोस्तों वीडियो कैसी लगी, रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके बताना और वीडियो को पूरा देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। हम फिर मिलेंगे।